Hello friends, welcome to my channel. I am Kiran Datal. आज हम देखने वाले हैं most important and common topic plastics parts defects. जो भी प्लास्टिक इंडस्ट्री में काम करता है हर एक को डिफेक्ट्स आइडेंटिफाई करना आना चाहिए और फिर आइडेंटिफाई करने के बाद स्पेसिफिक एक्शंस लेना आना चाहिए टू रिड्यूस that defects और कम्प्लीटली एलिमिनेट। तो हम वन बाय वन देखने वाले हैं। प्लास्टिक्स पार्ट्स डिफेक्ट्स, उसमें नंबर ऑफ वेरिएबल्स है, मतलब क्या है, इफेक्ट्स हर एक वजह से आते हैं। तो वजह वो कौन सी कौन सी है, तो वो फर्स्ट वन है पार्ट डिज़ाइन। अगर पार्ट डिज़ाइन में ही कुछ इश्यू है तो भी डिफेक्ट्स आ सकता है। फिर बाकी के पैरामीटर्स जो रहेंगे वो उसका ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशंस नहीं करेंगे। नेक्स्ट वन रहेगा आपका मोल्ड। मोल्ड की वजह से कुछ डिफेक्ट्स आ सकते हैं। और ऐसा जनरल भी हो सकता है कि मोल्ड और पार्ट डिज़ाइन दोनों की वजह से भी आ सकते हैं। नेक्स्ट रहेगा आपका मटेरियल्स रोल प्ले करेगा डिफेक्ट्स आने में। नेक्स्ट है आपका मोल्डिंग प्रोसेस। आपका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या है, प्लास्टिक InjectionMolding है। तो आपका InjectionMolding और अदर देन मोल्डिंग्स के जो भी टाइप्स है वो इफेक्ट्स करेंगे आपके डिफेक्ट्स पे। फिर है आपका ऑपरेटर। लास्ट वन क्या है आपका ऑपरेटर आएगा। जैसे हमारे ये four M plus part design हो गया, राइट। तो उसमें अब हमें देखना है more than twenty defects almost we will covers and HowtoControl और फिक्स दिस और काउंटर एक्शंस क्या लेने वाले हैं उस पर। तो let's start from first one defect is the sinkmark. तो sinkmark defects क्या है, तो ये है defects. How you identify the defects, exact opposite of the thick portions, मतलब आपका जहाँ भी थिक पोर्शन है उसके अपोजिट देखना है। तो थिक पोर्शंस कहाँ रहता है आपका, एक तो opposite the rib, opposite the wall और अपोजिट द बॉसेस और any features given on B side surface. So ये है आपका sinkmark. ये देखिए ऐसा ये आपका sinkmark है। तो ये आपको जो भी प्लास्टिक्स पार्ट में आइडेंटिफाई होगा तो उसको आप क्या कहेंगे, उसको बोलेंगे sinkmark. तो आप किस जगह आइडेंटिफाई फाइंड आउट करेंगे, जैसे ही आपके हाथ में पार्ट रहेगा तो आपको फाइंड आउट करना है फर्स्ट कि थिक पोर्शन कौन सा है और उसके एग्जैक्ट अपोजिट देखना है, ना कि आप पूरा पार्ट घुमा फिरा के देख रहे हैं। Okay, so this is called as sinkmark. ये देखिए नंबर ऑफ पार्ट्स पे जो सिंक मार्क्स आते हैं, ये देखिए ये थिक पोर्शंस, मैं जो बोल रहा हूँ थिक पोर्शंस के अपोजिट साइड में, तो थिक पोर्शंस ये होगा इसके अपोजिट।
ये क्या हुआ है, ड्यू टू अनइवन श्रिंकेज, वो देखने वाले हैं हम आगे। तो ये देखिए, जैसे ये फीचर्स है बी साइड, उसके अपोजिट में होगा या ऐसे जंक्शंस रहेंगे, उसके वजह से भी क्या होता है, थिक पोर्शंस होता है। तो sinkmark का क्या है, फर्स्ट डिस्क्रिप्शन या डेफिनेशंस देखेंगे। Sink marks are small depressions that develops in thicker areas of the plastic parts, as I told you. कहाँ है, अपोजिट रिब्स, बॉसेस और features, any besides features. It's majorly come in injection moulded parts. Causes क्या क्या है उसके, thick sections moulded parts taken longer to cool, मतलब क्या है, आपका पार्ट ठंडा होने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसीलिए क्या होता है, अनइवन श्रिंकेज होता है और फिर आपका उस एरिया में श्रिंक हो जाता है पार्ट, राइट। तो shrinkage rate of the moulded material is too large. Her material, plastic material की एक प्रॉपर्टी है श्रिंकेज प्रॉपर्टी, वो क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट्स होता है, मतलब उसका साइज कम होता है when you start your cooling process, तो उससे भी आपका श्रिंकेज आता है। इसीलिए थंब रूल क्या है, यूनिफॉर्म वॉल थिकनेस। फिर क्या है आपका कूलिंग टाइम और कूलिंग मैकेनिज्म इनसफिशिएंट है, कि आपने कूलिंग प्रॉपर नहीं दिया है मोल्ड में। नेक्स्ट है आपका not enough pack pressures during material solidifications, मतलब क्या हुआ है, आपका जो पैकिंग है वो पहले ही रिमूव हुआ है, तब तक आपका पार्ट कूल ही नहीं हुआ था। तो उसको रिमेडीज क्या है, काउंटर एक्शंस क्या है, तो वो भी मैंने जैसे बोला है कि हमारे वेरिएबल्स क्या क्या है, पार्ट डिज़ाइन, मोल्ड डिज़ाइन या मोल्ड, नेक्स्ट है आपका मटेरियल, नेक्स्ट है manufacturing process is the moulding and operator. तो हमें उस लेवल पे देखना है। तो डिज़ाइन लेवल पे क्या एक्शंस लेंगे आप, डिज़ाइन मतलब ये कौन सा हो गया, पार्ट डिज़ाइन। तो पार्ट डिज़ाइन में आपको क्या करना है, design part with uniform wall thickness, reduce the thickness of thickest wall sections. आपको क्या करना है, overall part, root thickness of the part throughout part same रखना है। Next, give sinkmark cutout to B side features. But क्या होता है, एनी हाउ आपको पार्ट का फंक्शंस करना है या कुछ असेंबली करना है तो आपको कंपलसरी फीचर्स देना ही होता है। तो आपको उस टाइम क्या करना है, एक तो मटेरियल ऐड और मटेरियल रिमूव करना है। मतलब क्या है करना है आपको, थिकनेस वेरिएशन जो है वो स्मूथली करना है, ना कि सडनली। नेक्स्ट है आपका मटेरियल। तो मटेरियल में क्या करेंगे आप, जिस मटेरियल का एम एफ आई हायर है वो मटेरियल सेलेक्ट करेंगे, तो वो क्या होगा, विस्कस मटेरियल होगा और फ्लो के लिए ईजी होगा। Use a blowing agent means क्या करना है आपको, मटेरियल में कुछ एडिटिव्स ऐड करना है जो मटेरियल की प्रॉपर्टी इंप्रूव करके श्रिंकेज कम करेंगे।
और ड्यूरिंग कूलिंग आपका पार्ट इतना श्रिंक नहीं होगा। नेक्स्ट मोल्ड लेवल पे क्या एक्शन ले सकते हैं आप, इंक्रीज कूलिंग टाइम, मतलब क्या करना है आपको, कूलिंग ज़्यादा प्रोवाइड करना है। एक तो टाइम इंप्रूव करना है और जो प्रोवाइड की है कूलिंग वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए। उसमें आप क्या कर सकते हैं, जो लेआउट रहता है कूलिंग का मोल्ड में वो प्रॉपर बना सकते हैं as per mould flow report. जब आप एनालिसिस करेंगे तो उसमें आपको हाईलाइट्स होगा एरिया कि जहां आपको प्रॉपर कूलिंग चाहिए या chances of coming sinkmark, तो उस एरिया में आपको टर्बुलेंस फ्लो टाइप कूलिंग देना है with the help of baffles. Next है आपका मोल्डिंग प्रोसेस। तो मोल्डिंग में क्या क्या चेंजेस करेंगे आप, इंक्रीज पैकिंग और होल्डिंग, आपको पैकिंग और होल्डिंग बढ़ाना है। इंक्रीज साइकिल टाइम करना है, मतलब साइकिल टाइम बढ़ेगा तो क्या होगा, आपका पार्ट विद इन द मोल्ड रहेगा और आपका होल्डिंग और पैकिंग ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, sinkmark का इंटेंसिटी कम हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका इंक्रीज शॉर्ट साइज, आपको क्या करना है, शॉर्ट साइज बढ़ाना है, मतलब क्या होगा आपका कुछ तो कुशन रिमेनिंग होना चाहिए इंजेक्शन में। नेक्स्ट है आपका इंक्रीज इंजेक्शन स्पीड, आपको स्पीड भी बढ़ाना है। अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए तो मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूं, जिसमें आपका पूरा कैड और टेक्निकल कवर्स होगा, प्लास्टिक्स प्रोडक्ट मोल्ड डिज़ाइन, जिसमें कवर होगा आपका ऑटोमोटिव इंटीरियर, एक्सटीरियर और अंडरहुड्स पार्ट्स, मतलब complete plastics part for automotive, plastic product design, non automotive, injection mould design और कटिया। मेरा ये कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते। नेक्स्ट है आपका defects is the weld line, जिसको आप नाइट लाइन भी बोलते हैं। उसमें क्या क्या कैसे आइडेंटिफाई होता है, आपके विद इन द पार्ट जहाँ भी कटआउट्स है, कटआउट क्या क्या हो सकते हैं, रेक्टेंगुलर कटआउट या इंटरफेस हो सकते या होल रह सकते, जिसमें आपका इंप्रेशन डिप्रेशंस रहेंगे। तो उसके बीच में नेक्स्ट टू दैट होल और साइड ऑफ द होल्स और एनी कटआउट सर्कुलर रेक्टेंगुलर राउंडिंग में ही आपका वेल्ड लाइन रहेगा। तो ये आपका आइडेंटिफिकेशन है। आपको कहाँ आइडेंटिफाई करना है, आपको पार्ट जैसे ही देखेंगे तो पार्ट में जहाँ जहाँ कटआउट्स है या होल्स है वो देखना है, फिर उसके पेरीफेरी में आपको क्या दिखेगा, वेल्ड लाइन दिखेगा। तो ये आपका क्या है, गेट्स है। जैसे ही गेट सिस्टम होता है तो गेट से material start to end fill होता है, तो बिटवीन टू गेट्स भी आपको क्या दिखेगा, वेल्ड लाइन दिखेगा। हम क्या देख रहे हैं, आइडेंटिफिकेशन ऑफ द डिफेक्ट्स. पहले आपको आइडेंटिफाई होना चाहिए, फिर अंडरस्टैंड होगा कि क्या डिफेक्ट्स है और फिर आप उसका सॉल्यूशंस देखेंगे। ये देखिए, ये रेक्टेंगुलर कटआउट है तो उसके साइड्स में ये आएगा आपका वेल्ड लाइन। ये देखिए, ये आपका होल है तो उसके साइड्स में वेल्ड लाइन आएगा। तो वेल्ड लाइन आता क्यों है, तो आपका क्या होगा, एक साइड से एक डायरेक्शन से मटेरियल फ्लो होगा और दूसरी डायरेक्शन को जाएगा, तो इस एरिया में क्या होगा, आपका फ्लो डिवाइड होगा। तो फ्लो डिवाइड होके फिर से मीट होगा, फिर उस जगह क्या होगा, उसका फ्रंट फ्लो जो है उसका टेम्परेचर कम होने की वजह से वो प्रॉपरली मिक्स नहीं होगा, होमोजीनियस नहीं होगा वो मटेरियल, और वो वीक बॉन्ड रहेगा और वो विजिबल भी रहेगा, उसको बोलते हैं वेल्ड लाइन, राइट। तो डिस्क्रिप्शंस में क्या है वेल्ड लाइन का definitions? Weld line typically appears in the area where the polymer flows comes together during the injections process. मतलब क्या बोला है मैंने, जो बोला है कि आपका वन साइड से मटेरियल इन होगा और अदर साइड्स को जो भी लेंथ है आपका पार्ट का उस साइड जाएगा। तो जाते टाइम क्या होगा, जो बीच में आपका अगर कुछ कटआउट या रिसेस है वहाँ का क्या आएगा, आपका कोर आएगा या सब कोर आएगा। तो वो क्या करेगा आपके यहाँ क्या आएगा, आपका सब कोर आएगा। तो वो क्या करेगा आपके फ्लो को डिवाइडिंग प्रोसेस। मोल्डिंग प्रोसेस में क्या है, आपके दो फ्रंट्स जिस जगह मिलते हैं वहाँ वो प्रॉपर मिक्स नहीं होते, इसकी वजह से वीक बॉन्डिंग होगी और वहाँ लाइन आपको विजिबल होगी। उसके कॉजेस क्या क्या है, इम्प्रॉपर गेट लोकेशंस, मतलब आपका जो लोकेशन है गेट का वो ऐसा है कि जिससे ज़्यादा आपका फ्लो डिवाइड होता है। नेक्स्ट है आपका लो मोल्ड टेम्परेचर्स, मोल्ड का टेम्परेचर कम है तो क्या होगा, आपके मोल्ड के सरफेस के साथ आपका मटेरियल जाएगा और मटेरियल्स कूल होता जाएगा। वो भी कौन सा, फ्रंट फ्लो, सबसे पहले जो मटेरियल आएगा मोल्ड में वो कंटिन्यूस कांटेक्ट में जाएगा, कूल कूल रहेगा वो जब मोल्ड उसके कांटेक्ट में जाएगा, और वो ठंडा होगा तो एंड में जब वो डिवाइड होके फिर मिक्स होगा तो प्रॉपर मिक्स ही नहीं होगा। नेक्स्ट है आपका इनएडिक्वेट वेंटिंग, मतलब आगे आपके क्या है, मोल्ड में कुछ भी नहीं है, मतलब क्या होता है, एयर होता है, और आपका क्या होता है, वन साइड से मटेरियल गेट थ्रू इन होता है और आगे जाने को स्टार्ट होता है। तो जो अपोजिट साइड्स का एयर है, ड्यू टू that air आपका मटेरियल प्रॉपरली मिक्स नहीं हो पाता है at the end of the filling. Injection pressures और स्पीड टू लो, अगर आपका इंजेक्शन स्पीड भी कम है तो भी क्या होगा, आपका मटेरियल एंड को प्रॉपर फिल नहीं होगा, तो आपका जो वेल्ड लाइन है वो आने के चांसेस ज़्यादा है। लो बैरल टेम्परेचर्स, मतलब आपका मेल्ट जो है, बैरल में जो मटेरियल है प्लास्टिक्स जो मेल्ट हुआ है ड्यू टू हीटर्स, वो प्रॉपरली मिक्स नहीं हुआ होता है, वहाँ ही आपका टेम्परेचर कम होता है। तो रिमेडीज क्या है, एक्शंस क्या क्या लेंगे आप, डिज़ाइन लेवल पे क्या एक्शंस लेंगे। This normally occurs around holes और ऑब्स्ट्रक्शंस, मतलब क्या है आपके विद इन द पार्ट्स, एक तो रेक्टेंगुलर होल है, सर्कुलर होल है, या कुछ तो ऐसा प्रोफाइल है कि जो होल है पार्ट के बीच में, तो अवॉइड करना है आपको उस तरीके के शेप्स या डिज़ाइंस। नेक्स्ट मटेरियल में क्या करेंगे आप, switch to a material with a lower melting temperature, कि इजीली मेल्ट होना चाहिए और इजीली फ्लो होना चाहिए, ऐसा मटेरियल आप सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्या है, increase material temperature to prevent partial solidification. मतलब क्या है, आपको ऐसा मटेरियल सेलेक्ट करना है कि वो सॉलिडिफाई नहीं होना चाहिए इजीली, जब तक आपका पार्ट फिल नहीं होता है तब तक सॉलिडिफाई नहीं होना चाहिए। मोल्ड में क्या एक्शंस लेंगे कि आपका वेंटिंग लाइन जो है वो क्लीन होना चाहिए, क्योंकि हमने यहाँ कॉज क्या देखा था, ड्यू टू पुअर वेंटिंग से क्या होगा, आपका प्रॉपरली मिक्स नहीं होगा at the end of the part, और उसी जगह आपका कटआउट है और होल है तो क्या हो जाएगा, आपका chances will increase to see the weld line. Next है आपका design the mould to eliminate partitions. तो वही है कि आपको मोल्ड में ऐसा करना है कि वहाँ आप मिनिमाइज कर सकते हैं कि वेल्ड लाइन। नेक्स्ट है मोल्डिंग में क्या कर सकते हैं आप, increase material temperatures, raise injection speed and pressures, उससे भी आपका कंट्रोल हो जाएगा। तो वेल्ड लाइन कैसा डिफेक्ट्स है, ये एस्थेटिक है एज वेल एज मैकेनिकल भी डिफेक्ट्स है। ये क्या करेगा, एस्थेटिकली दिखेगा और आपका प्रॉपर्टी जो है मटेरियल का वो पार्ट को वीक करेगा उस जगह, तो वो मैकेनिकल भी इश्यू है। नेक्स्ट देखना है आपको वारपेज। वारपेज को ही हम डिफॉर्मेशंस बोलते हैं। मतलब क्या है, आपका ओरिजिनल शेप से पार्ट डेविएट हो जाता है, उसको बोलते हैं वारपेज। आपका क्या है, इनलाइन अभी ये स्ट्रेट फ्लैट पार्ट है, तो ये क्या हुआ है अभी, एक तो कॉनकेव होगा नहीं तो कॉन्वेक्स होगा या ट्विस्ट होगा, उसको बोलते हैं पार्ट का वारपेज। ये देखिए, और ये लेंथ में भी होगा और विड्थ में भी होगा, लेकिन आपको इफेक्ट्स ज़्यादा लेंथ में दिखेगा पार्ट की एज कंपेयर टू विड्थ। ये देखिए, अगर आपका ये आपका रूट थिकनेस या बेस है पार्ट का और ये सभी वॉल्स है, तो वॉल को भी क्या हो रहा है, एक तो कॉनकेव या कॉन्वेक्स शेप हो रहा है और आपका फ्लैटनेस नहीं रहता है पार्ट का, उसको बोलते हैं वारपेज। इसका डिस्क्रिप्शन अगर देखा आपने डेफिनेशंस तो क्या है, the plastic moulded parts divides from the desired shapes, it exhibits twisting, warping, wavy surface and angle deviations. मतलब क्या है, आपका पार्ट ट्विस्ट होगा, वेवी होगा, वेवनेस आएगा या आपके ओरिजिनल शेप से डेविएट रहेगा वो। और श्रिंकेज डिफरेंस से होता है ये, different degree of packing in the different areas. मतलब क्या है, आपका जो इंजेक्शन में पैकिंग और प्रेशर्स आने वाला है वो अलग-अलग आता है due to gate positions, gate locations and shape और द Constructions of the mould depends on that. Use as wood can warp, मतलब एक एग्जांपल दिया है मैंने कि प्लास्टिक्स में भी होता है, लेकिन आप मान लीजिए प्लास्टिक्स में इतना आपको अंडरस्टैंड नहीं हो रहा है, इमेजिन नहीं हो रहा है कि वारपेज क्या है, तो आपका जो वुड रहता है, वुड पेड़ जो काट के रखते हैं, वो भी आपने अगर देखा, वो अगर अनइवनली ड्राई हुआ, मतलब सिर्फ ऊपर का सरफेस ड्राई हुआ, तो भी आप उसको देखिए वो टेढ़ा हो जाएगा या बेंड हो जाएगा। बेंड होना मतलब वारपेज है सिंपली। तो इसके कॉजेस क्या है? The moulded part has different wall thickness, मतलब क्या है, वही प्लास्टिक का थंब रूल है, यूनिफॉर्म वॉल थिकनेस होना चाहिए। अगर वेरिएबल वॉल थिकनेस हो गया कि सडन चेंज हो गया तो आपका पार्ट वार्फ होगा, मतलब बेंड होगा। Cooling time is too short, कि कूलिंग टाइम से पहले ही आपने इजेक्ट कर दिया पार्ट, तो भी वारपेज होने के चांसेस है। Next, warpage occurs if the orientations of the glass fibre changes from place to place. मतलब क्या है, आपके मटेरियल्स में ग्लास फील्ड मटेरियल है, मटेरियल में एडिटिव्स क्या क्या होते हैं, glass filled, talc filled, mineral filled. तो वो ग्लास फील्ड जो मटेरियल है जो स्ट्रेंथनिंग के लिए आप यूज करते हैं, उसका ओरिएंटेशंस में विद इन द प्लास्टिक्स ग्लास का परसेंटेज जो है और उसका फ्लो जो है वो अदर देन फ्लो डायरेक्शंस हो गया तो वारपेज के चांसेस ज़्यादा है। फ्लो टू लॉन्ग है, इनसफिशिएंट गेटिंग है, मतलब एक ही गेट से आप लंबा वाला पार्ट फील कर रहे तो भी वारपेज के चांसेस हायर हो जाते हैं। Moulded in stresses due to low stock temperatures of the mould to cold, मतलब मोल्ड का भी टेम्परेचर कम है और आपने जो मेल्ट मोल्टन मटेरियल जो फील करने को प्रेस किया है, इंजेक्ट किया है, उसका भी टेम्परेचर कम है। रिमेडीज़ देखना है हमें। रिमेडीज़ में डिज़ाइन में क्या कर सकते हैं आप, डिज़ाइन में आप optimize the design of the moulded part, reduce sudden differences in the wall sections, blend out these differences if possible. मतलब क्या है, आपको सडन चेंजेस नहीं करना है, मतलब थिन टू थिक नहीं जाना है और थिक टू थिन नहीं होना है। Due to this warpage will happen. Next है अवॉइड रिप्स और walls perpendicular to the flow directions. मतलब क्या है इसका, आपका पार्ट्स का एक रूट थिकनेस रहता है बेस को, नेक्स्ट उसके बेस पे बी साइड्स पे आप क्या करेंगे, फीचर्स प्ले करेंगे या रिप्स देंगे, और आप गेट ऐसी पोजीशंस पे देंगे कि वो फ्लो गेट का परपेंडिकुलर हो जाएगा आपके गेट पोजीशन से, तो वो अवॉइड करना है। नेक्स्ट मटेरियल में क्या चाहिए आपको, ट्राई स्विच, आपको शिफ्ट होना है मटेरियल पे जो श्रिंक लेस होता है, क्योंकि वारपेज क्यों आता है, अनइवन श्रिंकेज से आता है, तो अनइवन श्रिंक नहीं होना चाहिए, ऐसा मटेरियल आपको सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट मोल्ड लेवल पे क्या एक्शंस लेंगे, check if the moulding is not catching और Being held with negative draft. मतलब क्या है इसका कि आपके बी साइड्स पे नंबर ऑफ फीचर्स ज़्यादा है और उसको ड्राफ्ट अनसफिशिएंट है, मतलब लेस देन वन डिग्री या पॉइंट फाइव डिग्री है, तो क्या हो जाएगा आपका पार्ट कैच होगा, मतलब इजीली इजेक्ट ही नहीं होगा, और इजेक्ट नहीं होगा और हीटेड पार्ट रहेगा, तो क्या होगा जो लेंथ में एक्सट्रीम लेंथ का पोर्शंस है या एरिया है वो पहले इजेक्ट होगा, और जो बीच वाला है जहाँ आपके फीचर्स है वो उसके होल्ड करते रखेंगे, उसको पकड़ के रखेंगे, तो वहाँ ही आपका पार्ट बेंड हो जाएगा due to this shapes. Next है आपका ensure the cooling process is gradual. मतलब क्या है आपको मोल्ड में कूलिंग थ्रू आउट सेम रहना चाहिए, इससे क्या होगा आपके अनइवन स्ट्रेसेस जनरेट नहीं होंगे। नेक्स्ट है आपका मोल्डिंग में क्या क्या कर सकते हैं, तो मोल्डिंग में करना है आपको लॉन्गर कूलिंग टाइम करना है, मतलब विद इन द मोल्ड ज़्यादा टाइम के लिए पार्ट रखना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, इंजेक्शन प्रेशर्स एंड टाइम को बढ़ाना है। इससे क्या हो जाएगा आपका वा-, पार्ट स्ट्रेंथन, स्ट्रेंथ रहेगा, स्ट्रेट रहेगा, स्ट्रेट। इससे क्या होगा आपका पार्ट स्ट्रेट रहेगा और फ्लैट रहेगा। नेक्स्ट देखना है हमें बर्न मार्क, उसको ही डीजल इफेक्ट्स बोलते हैं। तो ये आइडेंटिफाई कहाँ करेंगे आप, ये करेंगे डीप पोर्शंस में, पार्ट के बीच में जो डीप पोर्शंस रहेगा वहाँ आपका ये बर्न मार्क आएगा। ये देखिए ये सब बर्न मार्क जो ब्राउन या ब्लैक कलर में रहेगा, आपको एक कलर्स पार्ट्स पे, वाइट पार्ट पे, ब्लैक पार्ट पे भी आइडेंटिफाई हो जाएगा, और वहाँ चांसेस है वो थोड़ा फील भी नहीं होगा, हाफ शॉट भी रहेगा और बर्न मार्क भी रहेगा, एक सब कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि ये क्यों होता है, ड्यू टू पुअर वेंटिंग, कि आपका एयर जो है वो ट्रैप नहीं होता है, इसीलिए क्या है एंड को एयर क्या करेगा आपके मटेरियल को बर्न करेगा, डिग्रेड करेगा, और वो फील भी नहीं होगा और ब्लैक भी दिखेगा। तो उसका डिस्क्रिप्शन क्या है, burn mark can be defined as small dark brown और black discolourations of the surface of a moulded part, usually found at the end of the material flow path और इन द ब्लाइंड पोर्शंस। मतलब क्या बोला है मैंने, मैंने जैसे स्टार्टिंग से बोला है आपको कि आपको क्या करना है, पहले आइडेंटिफाई करना है डिफेक्ट्स का है। तो आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, ये बर्न मार्क क्या है, कहाँ आएगा, वेल्ड लाइन कहाँ आएगा, हमने अभी तो जो जो देखे, वेल्ड लाइन कहाँ आएगा, अपोजिट टू गेट, मतलब आपको गेट पोजीशंस पता चला तो एग्जैक्ट उसके अपोजिट देखना है, वहाँ वेल्ड लाइन रहेगा। तो बर्न मार्क भी उसी जगह रहेगा, कहाँ, गेट के अपोजिट में या ब्लाइंड पॉकेट्स में, मैंने जैसे बोला कि डीप सेक्शंस में। नेक्स्ट है आपका burn streaks are defects caused by degradations of the polymer during the injection process. मतलब क्या है, आपका मटेरियल डिग्रेड हो गया ओवर हीट होके, उसके वजह से भी बर्न मार्क आएगा। तो आपको क्या करना है, over heating in the mould cavity during injections, ये कॉजेस है, किसकी वजह से होता है, ओवर हीट होने से मटेरियल। नेक्स्ट है आपका इम्प्रॉपर गेट लोकेशंस। नेक्स्ट है the mould is insufficiently vented, मतलब वेंट, वेंटिंग ही नहीं किया है, मतलब अंदर की एयर जो है वो बाहर ही नहीं जा रही। नेक्स्ट है आपका इंजेक्शन स्पीड टू हाई, मतलब कम टाइम में आप ज़्यादा वॉल्यूम का मटेरियल प्रेस कर रहे हैं मोल्ड के अंदर, तो उससे भी क्या होगा, आपका बर्न मार्क आ जाएगा, क्योंकि वहाँ आपको चांस ही नहीं मिलेगा एयर को ट्रैप होने के लिए। लो बैरल टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर ही बहुत कम है तो भी हो सकता है। रिमेडीज़ क्या क्या है इसकी, डिज़ाइन लेवल पे क्या रेमेडीज़ है। This normally occurs around holes और ऑब्स्ट्रक्शंस, avoid in part design to mark. मतलब क्या है, आपको ये जो दे, दे बोला है कि आपको क्या करना है, ब्लाइंड और डीप सेक्शन जो है वो अवॉइड करना है। नेक्स्ट है आपका मटेरियल्स में लोअर द मेल्ट टेम्परेचर, मतलब क्या है कि आपको टेम्परेचर कम रखना है मटेरियल का, ताकि वो डिग्रेड ना हो जाए। यूज ऑफ 100% रीग्राइंड और it if mixing with virgin, limit the amount of regrinds to 15% by weight. मतलब क्या है, एक तो आपको वर्जिन ही मटेरियल यूज़ करना है, मतलब फर्स्ट टाइम मटेरियल यूज़ करना है। ग्राइंडिंग, अगर पहले मोल्डिंग हुआ पार्ट क्रश करके ग्राइंड करके फिर से यूज़ किया आपने, तो उसमें ये ज़्यादा चांसेस है बर्न मार्क आने के, क्योंकि वो सस्टेन नहीं कर पाता है ज़्यादा टेम्परेचर। तो आपने यूज़ नहीं करना है, अगर किया तो भी 15% करना है टोटल वेट से। नेक्स्ट है आपका मोल्ड में क्या कर सकते हैं, क्लीन द वेंटिंग, मतलब क्या है, आपको एयर जो ट्रैप है मोल्ड में का एयर आपको ट्रैप करना पड़ेगा या रिमूव करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको वेंटिंग देना पड़ेगा या दिया हुआ वेंटिंग क्लीन करना पड़ेगा। शॉर्टन द मोल्ड साइकिल, आपको क्या करना है, साइकिल टाइम जो है वो कम करना है। Reduce the injection speed, speed कम करना है। If the burning occurs close to the parting surface, reduce the clamping force, मतलब क्या करना है आपको, क्या क्लैंपिंग जो देते हैं, टनेज जो अप्लाई करते हैं मोल्ड को, वो कम करना है। नेक्स्ट है आपका SCORING. SCORING मतलब क्या होता है, आपके पार्ट्स के ऊपर स्क्रैचेस आएंगे जब आप पार्ट इजेक्ट करेंगे। आपके साइकिल्स कैसे होते हैं, इंजेक्शन होता है, होल्डिंग होता है, कूलिंग होता है और इजेक्शन होता है। तो पार्ट इजेक्ट करते टाइम या मोल्ड से रिमूव होते टाइम उसके वॉल्स को मोस्टली वर्टिकल वॉल पे स्क्रैचेस आते हैं, उसको बोलते हैं SCORING। मतलब क्या होगा, आपका पार्ट घिस के आएगा, किसके साथ, MOLD स्टील के साथ, उसको बोलते हैं SCORING। अगर ये पार्ट हीटेड है और MOLD के साथ स्क्रैच होके आ रहा है, घिस के आ रहा है, तो क्या हो जाएगा, SCORING हो जाएगा। तो ये इसको कैसे डिस्क्राइब करेंगे आप, when a part is being ejected from the mold, sometime its surface can suffer from abrasions if the ejector system is not aligned or the draft angle are not sufficient enough to remove the part from the mold within allowed resistance. मतलब क्या है इसका मीनिंग, दो रीजन है। एक तो आपका इजेक्शन सिस्टम, इजेक्टर सिस्टम जो है वो बैलेंस्ड नहीं है या अलाइंड नहीं है, उसमें अनबैलेंसिंग है या कुछ पिन ब्लॉक आगे पीछे है, और दूसरा है पार्ट को ड्राफ्ट नहीं है सफिशिएंट, तो ये डिफेक्ट्स होता है। कॉजेस क्या क्या है और इसके, the selected draft is too small, जैसे हमने देखा, या इसमें नेक्स्ट आपका इम्पोर्टेंस था टेक्सचर्स का, मतलब जो ड्राफ्ट दिया है, जो टेक्सचर्स पैटर्न नंबर रहता है, जो ग्रेनिंग या टेक्सचरिंग का पैटर्न नंबर रहता है, हर टेन माइक्रॉन्स को वन डिग्री ड्राफ्ट बढ़ाते हैं, तो वो जो टेक्सचर्स है उसका ड्राफ्ट मैच नहीं हुआ है प्रॉपर, ये हो सकता है। मिस अलाइनमेंट इजेक्शन सिस्टम हो सकता है, एक्सेसिव क्लैंपिंग फोर्स हो सकता है, मतलब क्लैम्प ज़्यादा किया है, MOLD ओपन्स टू क्विकली, मतलब जैसे ही आपका होल्डिंग कूलिंग साइकिल हुआ तो मोल्डिंग जो ओपनिंग है वो एकदम क्विक या स्पीड फास्ट दिया है, तो वो आपको कम करना है MOLD ओपनिंग का स्पीड। नेक्स्ट है आपका MOLD टेम्परेचर हाई है, तो सरफेस हीटेड रहेगा MOLD का और वो विथ कॉन्टैक्ट पार्ट रहेगा, तो पार्ट रिमूव होते टाइम वहाँ स्क्रैच आने के चांसेस है, जिसको हम SCORING बोलते हैं या ड्रैग मार्क बोलते हैं। नेक्स्ट डिज़ाइन लेवल पे क्या कर सकते हैं आप, तो आपको क्या करना है, पार्ट को सफिशिएंट एंगल देना है और जो टेक्सचर पैटर्न नंबर ग्रेनिंग का सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से ड्राफ्ट होना चाहिए। Change rough grain to fine grain, मतलब आपने अपना एकदम ही कोर्स ग्रेनिंग दिया है हार्ड, तो उसको क्या करना है, फाइन या स्मूथ ग्रेनिंग देना है। नेक्स्ट मटेरियल लेवल पे आप क्या कर सकते हैं, तो इसमें मटेरियल्स लेवल पे एज सच आप कुछ एक्शंस नहीं ले सकते, क्योंकि मटेरियल्स आपने सेलेक्ट किया होता है कुछ और बेसिस पे, तो मटेरियल्स चेंज करके ये डिफेक्ट्स अवॉइड नहीं होगा, इसीलिए हमें स्पेसिफिक देखना है किसमें क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट है MOLD। MOLD को क्या करना है, आपको स्लो डाउन करना है, ओपनिंग की स्पीड जो है उसकी वो कम करना है, जिससे वो मोल्ड से स्मूथली रिमूव होगा। और मोल्डिंग में क्या करना है, reduce clamping force and extend cooling time, मतलब थोड़ा साइकिल टाइम बढ़ाना है आपको, जिससे पार्ट कूल होगा और इजीली रिमूव होगा। नेक्स्ट देखना है हमें हाफ शॉर्ट, शॉर्ट शॉर्ट और शॉर्ट मोल्ड, जिसको एक ही नेम है, कंसेप्ट एक ही है, जिसके नेमिंग ये है। ये क्या होता है, तो आपका पूरा पार्ट जो है वो कंप्लीट नहीं होता है, वो हंड्रेड परसेंट भरा नहीं होता है, मतलब फिल नहीं हुआ होता है, कम होता है। अभी देखिए ये कंप्लीट फिल पार्ट है और ये देखिए ये इनकम्प्लीट है, अभी बाकी है। तो इसके लिए क्या होगा, और मटेरियल आना चाहिए था, फ्लो होना चाहिए था इस साइड, तो वो हुआ नहीं है और उससे पहले ही पार्ट रिमूव हुआ है, या उतना मटेरियल ही इजेक्ट इंजेक्ट नहीं हुआ है, इसलिए वो फ्लो नहीं हुआ। ये देखिए ये कंप्लीट फिल पार्ट है, ये टॉप पोर्शन दिख रहा है आपको, यहाँ देखिए ये नहीं हुआ, तो इसको बोलते हैं हम हाफ शॉर्ट, शॉर्ट शॉर्ट या शॉर्ट मोल्ड। ये देखिए ये मोस्ट जनरल एग्जांपल है। ये क्या है आपका स्पून है, तो आपको स्पून का तो शेप पता है कि कंप्लीट कैसे होता है, तो ये शेप होगा ये जब यहाँ रेडियस आएगा, तो अभी ये रेडियस ही नहीं आया है, इसका मतलब क्या है कि आपका अभी पार्ट फिल ही नहीं हुआ है कंप्लीट, तो इसको हम हाफ शॉर्ट बोलते हैं, क्योंकि ये हाफ हुआ ना, हाफ का मीनिंग मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं है फिल। ये देखिए यहाँ भी वही हुआ है। तो ये हाफ शॉर्ट कहाँ मिलता है आपको, मैंने जैसे बोला स्टार्टिंग से आइडेंटिफाई कैसे करना है, तो ये exact opposite to the gate, क्योंकि जहाँ गेट से ही मटेरियल आएगा तो वहाँ ही आपको हाफ शॉर्ट मिलेगा क्या? नहीं, वहाँ तो मटेरियल आ ही रहा है, कुछ ना कुछ तो मटेरियल आने ही वाला है स्टार्टिंग में। मटेरियल कम कहाँ गिरेगा, वो एंड को गिरेगा, मतलब अपोजिट टू गेट। ये देखिए सेम कि ये आपका टॉप प्रोफाइल जो है ये पूरा भरना चाहिए था, ये नहीं हुआ है फील, तो इसको हम हाफ शॉर्ट बोलते हैं। ये आइडेंटिफिकेशन हो गया। उसका डिस्क्रिप्शन क्या है, the plastic moulded part is not completely formed mainly in areas furthest from the gate और in the areas with thin wall, thin rib, since the mould has not completely been filled. मतलब क्या है, एक तो अपोजिट टू गेट रहेगा और दूसरा थिन एरिया में रहेगा कि आपका जो पार्ट डिज़ाइन है जिसमें रिबिंग या कुछ वॉल या रूट थिकनेस दिया है वो एकदम ही थिन दिया है। मिनिमम हम point minimum one M M देना चाहिए प्लास्टिक्स फिल होने के लिए इजीली। अगर उससे भी आपने कम कर दिया पॉइंट फाइव या पॉइंट सिक्स तो वो एरिया में, और वो भी डीप है, तो वो फिल नहीं होगा।
नेक्स्ट है आपका कॉजेस, कि ड्यू टू किस वजह से हो रहा है वो। तो moulded part has been designed with a wall thickness too thin, मतलब एकदम ही पतला पार्ट डिजाइन किया आपने। नेक्स्ट है flowability of the selected plastic material insufficient है, मतलब एम एफ आई कम है, मोल्ड फ्लो इंडेक्स उसका, आपने अगर उसका टी डी एस या डाटा शीट्स देखा तो उसके हिसाब से। नेक्स्ट है आपके मोल्ड में ईयर है और आपने वेंटिंग प्रॉपर से नहीं प्रोवाइड किया है। नो मेल्ट कुशंस, मतलब आपका पार्ट फिल होके भी मटेरियल नहीं बचा है बैरल में, उस वजह से भी हो सकता है। नेक्स्ट है आपका इंजेक्शन स्पीड एंड प्रेशर एकदम ही कम है। तो ये स्टार्टिंग में होता है जनरली, जब आप मोल्ड स्टार्ट करते हैं, प्रोडक्शन रन करना है तो स्टार्टिंग के पीस होते हैं, आप जब सेटिंग्स लगाते हैं तब की ये सिचुएशंस है। तो उसको कवर कैसे करेंगे आप, डिज़ाइन लेवल पे क्या करेंगे, वॉल थिकनेस आपको सफिशिएंट रखना है जिसमें आपका पार्ट फिल होना चाहिए, और आपको वॉल थिकनेस नहीं रखना है ज़्यादा, और आपका पार्ट भी फिल होना चाहिए। तो एंड तक मटेरियल कैसे जाएगा, तो एंड तक मटेरियल सप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, फ्लो लीडर्स देना है। नेक्स्ट है मटेरियल्स। तो मटेरियल में क्या करेंगे आप, ज़्यादा एम एफ आई का मटेरियल यूज़ करेंगे, जिससे आपको क्या होगा, फ्लो ईजिली होगा और एंड तक मटेरियल ईजिली जाएगा। मोल्ड में क्या करेंगे आप, मोल्ड में करना है आपको रीडिज़ाइन करना है मोल्ड को, वाइडर चैनल्स और गेट, मतलब क्या करेंगे, गेट का और आपके रनर और सब रनर का साइज बढ़ाएंगे, और मोल्ड का टेम्परेचर भी हायर लेवल पे होना चाहिए। इसीलिए क्या होगा, प्लास्टिक मेल्ट को फ्लो होने के लिए इजी हो जाएगा। एडिशनल आपको क्या करना है, एयर वेंट देना है या जो एयर वेंट है उसको क्लीन करना है। नेक्स्ट है मोल्डिंग में क्या करेंगे, इंक्रीज इंजेक्शन स्पीड और प्रेशर्स करना है, इंक्रीज बैरल टेम्परेचर करना है, मतलब टेम्परेचर बढ़ाएंगे और हाई इंजेक्शन और स्पीड से फोर्सफुली इंजेक्ट करेंगे प्लास्टिक मटेरियल, तो वो पूरा पार्ट कंप्लीट 100% फिल होगा और एंड में आपका कुशन्स भी बचना चाहिए। नेक्स्ट डिफेक्ट है आपका फ्लैश। फ्लैश का मीनिंग होता है कि स्मॉल चिप्स आते हैं। ये देखिए, जैसे बर टाइप शीट मेटल के पार्ट्स में क्या होता है, बर होता है, वैसे प्लास्टिक में क्या होता है, स्मॉल चिप्स टाइप मटेरियल निकल आता है प्रोफाइल के बाहर, अन-, जो अनरिक्वायर्ड है, तो उसको हम फ्लैश बोलते हैं। तो ये देखिए, ये फ्लैश हो गया, ये मेरा रेक्टेंगुलर पार्ट है, तो ये स्ट्रेट लाइन होना चाहिए। ये जो मटेरियल आया है ये फ्लैश है, ये मेरा राउंड पार्ट है सर्कल, तो ये सर्कल के बीच में ये मटेरियल आया है, तो इसको हम फ्लैश बोलते हैं। ये देखिए, एकदम थिन मटेरियल निकल के आता है, और ये कहाँ आपको आएगा, पार्टिंग लाइन, जहाँ दो हाफ मीट होते हैं, कोर और कैविटी, ये आपके कटआउट में सब कोर जहाँ मीट होते हैं वहाँ आता है।
ये देखिए, तो ये आइडेंटिफिकेशन है। तो फ्लैश आपको आइडेंटिफाई करना है तो कहाँ करेंगे आप, पार्टिंग लाइन पे आइडेंटिफाई करेंगे। तो इसका डिस्क्रिप्शन क्या है कि the term flash refers to the fine excess of the materials, मतलब एक्सेस मटेरियल आएगा और वो भी फाइन रहेगा, एकदम थिन, वो, वो भी क्या है, गैप्स में जहाँ जॉइंट होता है आपका कोर एंड कैविटी। कॉजेस क्या है उसके, क्लैंपिंग फोर्स कम है, मतलब आपने जो टनेज अप्लाई किया है मोल्ड के लिए वो कम किया है, तो उससे क्या होता है, मोल्ड ओपन होने के चांसेस होते हैं। नेक्स्ट है आपका मशीन्स का टनेज कैपेसिटी कम है, इनसफिशिएंट टनेज की मशीन्स आपने सेलेक्ट की है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बड़ी मशीन्स पे जाना पड़ेगा। नेक्स्ट है आपका द सीलिंग सरफेस, मतलब जो पार्टिंग लाइन का बटिंग एरिया है वो प्रॉपर नहीं है, या वहाँ डैमेजेस हुए हैं या वेयर टेयर हुआ है। नेक्स्ट प्रेशर आपका एकदम ही ज़्यादा है, मतलब पार्ट फील होके भी हायर प्रेशर है रिक्वायर्ड से, तो क्या होगा आपका मटेरियल ट्राई टू आउट हो जाए, मतलब बाहर कैविटी से बाहर आने का ट्राई करेगा। नेक्स्ट विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा है आपके मटेरियल की, मतलब मटेरियल फ्लो इतना हो रहा है कि आपका पार्ट फील होके भी वो जहाँ गैप्स मिलता है वहाँ जा रहा है, मतलब सॉलिडिफाई नहीं हो रहा है उसके बाद। नेक्स्ट है आपका मोल्ड अंडर फिलिंग, मतलब क्या हो रहा है, deformation हो रहा है, मतलब बेंड हो रहा है कुछ पार्ट्स मोल्ड के या वेयर टेयर हो रहे हैं। नेक्स्ट है आपका डिज़ाइन लेवल पे इसमें कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आपका पार्टिंग लाइन तो आएगा ही, प्लास्टिक्स पार्ट्स का क्या है, कोर कैविटी तो बनेगा, तो पार्टिंग लाइन आने ही वाले है, तो डिज़ाइन में इसमें कुछ नहीं कर सकते। डिज़ाइन में एक ही करना है आपको, आपके पार्टिंग लाइन का जो एज है वो शार्प एज होनी चाहिए, वहाँ आपको फिलेट नहीं रखना है। नेक्स्ट है आपका मटेरियल में जिसका थिक रहेगा फ्लो, मतलब विस्कोसिटी कम रहेगा, ऐसा मटेरियल यूज़ करना है। मोल्ड में आप क्या कर सकते हैं, सेट ऑफ फेसेस आपको मैच करके लेना है जो मिसमैच है, मतलब बटिंग एंगल या जो आपका सेवन डिग्री एंगल जो बोलते हैं वो, या पार्टिंग लाइन सरफेस, वो प्रॉपर बटिंग ब्लू मैचिंग आना चाहिए। जो डैमेज है, वेयर टेयर है या बेंड है वो निकाल देना है। मोल्डिंग में क्या कर सकते हैं आप, इंक्रीज द क्लैंपिंग फोर्स, मतलब आपको क्लैंपिंग फोर्स इंक्रीज करना है, मतलब टनेज देना है हायर, और use machine with greater clamping और टनेज, मतलब बड़े मोल्ड मशीन्स पे आप वो मोल्ड लगा के देख सकते हैं सेम जिसको फ्लैश आ रहा है। नेक्स्ट देखना है हमें वॉइड्स, बबल, एयर पॉकेट और blister जिसको बोलते हैं, कि आपको बबल पॉकेट्स या वॉइड्स या एयर पॉकेट्स किस में आ रहे हैं। तो ये एकदम जनरल एग्जांपल है। आपका जो टूथब्रश है ट्रांसपेरेंट जो रहेगा वो पैक नहीं, वो पैक मतलब थ्रू आउट नहीं दिखेगा, ट्रांसपेरेंट मतलब बाहर का दिख सकता है, तो वो ट्रांसपेरेंट में आपको दिखाई दीजिएगा कि ये BUBBLES आते हैं। ये देखिए ये आपका ओपैक पार्ट है, तो इसको अगर थिक एरिया में कट किया तो आपको ऐसे BUBBLES नज़र आएंगे। ये देखिए ट्रांसपेरेंट पार्ट पे आपको बीच के देख रहे हैं। ये देखिए ये ब्लिस्टर्स टाइप है, मतलब सरफेस पे अंदर एयर पॉकेट्स हैं। ये देखिए तो ये भी ट्रांसपेरेंट पार्ट्स है। आपने अगर यहाँ देखा तो आपको एयर बबल दिखेगा, जैसे ये ब्रश में दिख रहा है, टूथब्रश में। तो इसका डिस्क्रिप्शन क्या है कि आपके with in the part bubble आएंगे और वाइट्स होंगे, ड्यू टू उसके रीजंस है क्यों आएंगे, तो हमें देखना है। आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, तो हमें अभी देखना है कॉजेस कि ड्यू टू किस रीज़न से आता है ये डिफेक्ट्स। तो पुअर वेंटिंग मतलब क्या है, अगर मोल्ड आपका खाली है, अभी क्लोज कंडीशन में है और बिफोर मटेरियल इंजेक्शन है, तो कुछ नहीं है, इसका मतलब क्या मीनिंग है कि अंदर एयर होती है, तो वो एयर आपको बाहर निकालना है ड्यू टू वेंटिंग, और वो वेंटिंग ही नहीं दिया है और अंदर का एयर ही बाहर नहीं आया है, तो फिर क्या हो जाएगा, वो मिक्स होता जाएगा आपके मटेरियल के साथ और वो पार्ट के बीच में आएगा। नेक्स्ट है आपका कि आपके पार्ट की थिकनेस ज़्यादा हो गई है तो भी वहाँ BUBBLES आएंगे। आपके पार्ट्स में अगर मॉइस्चर्स है, मतलब आपने मटेरियल को प्रीहीट या ड्राई नहीं किया है, तो भी वो मॉइस्चर्स कन्वर्ट हो जाएंगे बाद में ड्यू टू एयर BUBBLES में। पोरस और वेरी फाइन एडिटिव्स, अगर आपके एडिटिव्स और जो ब्लेंडेड मटेरियल है विथ आपके बेस मटेरियल्स के साथ, उसमें भी कुछ मॉइस्चर रहेगा तो वो भी इफेक्ट्स करेगा। और इंजेक्शन स्पीड और प्रेशर बहुत कम है तो वो एयर ट्रैप नहीं हो जाएगी और आपका एकदम डेंस से पार्ट नहीं भरेगा, तो उससे भी आपको प्रॉब्लम आएगा। डिज़ाइन में क्या कर सकते हैं आप, आप आपका पार्ट का थिकनेस कम रख सकते हैं, तो उससे क्या होगा, मिनिमाइज होगी जो BUBBLES आएंगे वो। Wall thickness should not exceed, जो बबल को सपोर्ट ना करे ऐसा मटेरियल सजेस्ट करना है, वो आपको मटेरियल सप्लायर सजेस्ट कर सकते हैं एज पर your part का प्रोफाइल और शेप के हिसाब से और मोल्ड कंस्ट्रक्शन के हिसाब से। नेक्स्ट है आपका एक्सेसिव मॉइस्चर्स अगर रहेगा फिलर्स में या मटेरियल्स में, तो आपको क्या करना है, उसको डिह्यूमिडिफाई करना है बाय प्रीहीटिंग और ड्राइंग। नेक्स्ट मोल्ड लेवल पे आप क्या कर सकते हैं, गेट का पोजीशन आपको थिक एरिया में देना है, ना कि थिन एरिया में, क्योंकि थिक में देंगे तो वो एयर ट्रैप हो जाएगा थिन में और बायोवेंटिंग पास हो जाएगा out of mould.
और दूसरा आपको क्या करना है, मोल्ड में वेंटिंग प्रॉपर से देना है। और मोल्डिंग में क्या कर सकते हैं, होल्डिंग प्रेशर्स ज़्यादा टाइम के लिए रख सकते हैं और इंजेक्शंस का प्रेशर और स्पीड बढ़ाना है आपको, और increase the back pressures also. Next हमें देखना है FLOW LINES. तो FLOW LINES कैसे इंडिकेट्स होती है, ये स्टार्ट्स होती है, इसका ओरिजिन पॉइंट्स रहता है गेट, गेट से उसके अपोजिट साइड्स को इनकी डायरेक्शन रहेगी। आपको FLOW LINE के अगर डायरेक्शंस देखना है लेंथ वाइज तो उसका नैरो पोर्शंस रहेगा गेट की तरफ और वाइडर रहेगा गेट के अपोजिट की तरफ, ऐसे लाइंस फॉर्म होंगी, उसको बोलते हैं FLOW LINES. ये देखिए, आपको अगर आइडेंटिफाई करना है तो ये FLOW LINES हो गई। ये आपको कलर पार्ट्स या ब्लैक पार्ट्स सब पे नज़र आएगी। ये देखिए, ये है FLOW LINES. तो इसका डिस्क्राइब कैसे करेंगे आप कि FLOW LINES can be defined as linear growing और circular ripples on the surface of the molded parts that indicates the directions of the material flow within the cavity of the mold. मतलब मैंने जैसे बोला कि वो क्या इंडिकेट्स करता है कि डायरेक्शंस, कि किस साइड से मटेरियल किस साइड को पास हो रहा है, वो फ्लो होता है। और वो क्या है, पार्ट्स के सरफेस के ऊपर दिखेगा, तो वो एस्थेटिक डिफेक्ट्स है, वो not acceptable है। उससे क्या होगा, आपका पार्ट रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपको पार्ट्स रिजेक्ट नहीं करना है, आपको ओके पार्ट्स मैन्युफैक्चर्स करना है। तो वो क्यों होता है, inadequate injection pressure, injection pressures आपका सफिशिएंट मतलब जैस-, जिस रेंज में चाहिए उसमें नहीं है। लो बैरल टेम्परेचर्स मतलब मेल्ट मोल्ड, मतलब आपका जो प्लास्टिक है वो मेल्ट ही नहीं हुआ है प्रॉपर से। इम्प्रॉपर फ्लो रेट, जो मटेरियल फ्लो हो रहा है उसका विस्कोसिटी इम्प्रॉपर है। लो नोजल टेम्परेचर मतलब at the end of the barrel tip आपका टेम्परेचर कम है, या लो मोल्ड टेम्परेचर, मोल्ड का भी टेम्परेचर कम है, या इम्प्रॉपर वेंटिंग, या एंड को आपके जो एयर है वो पास नहीं हो रहा है मोल्ड से बाहर थ्रू वेंटिंग, तो भी हो सकता है। डिज़ाइन में क्या कर सकते हैं आप, आपको क्या करना है, शार्प कॉर्नर्स नहीं रखना है, क्योंकि क्या होता है कॉर्नर्स में सडन चेंज हो जाता है फ्लो डायरेक्शंस, तो उससे फ्लो मार्क आने के चांसेस होते हैं। इसीलिए आपको क्या करना है, स्मूथली फ्लो होने के लिए सभी फिलेट्स देना है, सिर्फ पार्टिंग लाइन को शार्प एज रहेगा, अदर देन पार्टिंग लाइन सभी एजेस आपके फिलेट प्रोवाइडेड रहेगा। मटेरियल में क्या करना है आपको, मटेरियल का टेम्परेचर्स बढ़ाना है।
As per recommendations by supplier which is given in TDS also. Next आपको मोल्ड में क्या करना है, relocate mould gate positions, gate का पोजीशंस या गेट का साइजिंग चेंज करना है। उससे क्या हो जाएगा, आपका FLOW LINES का इंटेंसिटी चेंज हो जाएगा या डायरेक्शंस चेंज हो जाएगा। और मोल्डिंग प्रोसेस में आपको क्या करना है, इंजेक्शन प्रेशर्स जो है मोल्टन प्लास्टिक्स का अगेंस्ट मोल्ड कैविटीज, तो वो सॉलिडिफाई नहीं होना चाहिए, ऐसा रखना है, मतलब इंजेक्शन स्पीड प्रॉपर होनी चाहिए। आपको फिर नोजल का टेम्परेचर भी बढ़ाना है ताकि आपका हीट ड्रॉप होके मटेरियल सॉलिडिफाई ना हो जाए। नेक्स्ट हमें देखना है SILVER MARK, जिसको SILVER STREAKS भी बोला जाता है। तो ये देखिए सरफेस के ऊपर आपको ऐसा SILVER LINES दिखेंगे या डॉट्स दिखेंगे, इसको बोलते हैं SILVER MARKS या SILVER STREAKS। ये देखिए शाइनी मार्क आएंगे, ये मैं ज़्यादा इंटेंसिटी इसकी ब्लैक सरफेस पे रहेगी, लेकिन कलर पार्ट्स पे भी ये मार्क आते हैं, इसको SILVER STREAKS बोलते हैं। इसका डिस्क्रिप्शन क्या है, Streaks of the silvers white colour appears in the material flow directions. तो ये भी स्टार्ट कहाँ से होती है, इसकी ओरिजिन गेट के साइड से, और gate to opposite the gate इनका लेंथ एरिया रहता है। ये spattered lines formed on the surface of the plastics along the directions of the melt flow are called SILVER MARKS. The formations of SILVER MARKS is mainly due to the gases in the melt surface of the plastics. मतलब प्लास्टिक में जो गैसेस रहेंगे उसके वजह से होता है। कॉजेस क्या है, मटेरियल में क्या है आपको मटेरियल का टेम्परेचर ज़्यादा हुआ है, मतलब एक्सेस टेम्परेचर है, ओवर हीटिंग हुआ है। रॉ मटेरियल्स कंटेंट्स वाटर, कि वाट आपके रॉ मटेरियल्स में क्या है, मॉइस्चर्स है, तो मॉइस्चर्स की वजह से आते हैं। नेक्स्ट आपके मटेरियल्स में अदर देन दिस मटेरियल है, मतलब आपका मटेरियल मान लीजिए नायलॉन है तो उसमें पीपी के ग्रैन्यूल्स मिक्स है, उसके वजह से भी हो सकता है। नेक्स्ट पिगमेंट डिग्रेड होता है, मतलब जो कलर के लिए मास्टर बैच या पिगमेंट यूज़ करने वाले हैं वो आपके बेस मटेरियल को, मटेरियल के टेम्परेचर को सस्टेन नहीं होता है। Too much additives in presence, मतलब क्या है कि एडिटिव्स की परसेंटेज ज़्यादा हुआ है और आपके मटेरियल में कुछ फॉरेन कंटेंट्स है, मतलब मिक्स हुआ है मटेरियल, तो भी हो सकता है। डिज़ाइन लेवल पे क्या कर सकते हैं आप, Flow from the thin wall to the thick wall करना है आपको। मतलब क्या है कि आपका गेटिंग ऐसे पोजीशंस पे या फ्लो ऐसा होना चाहिए, वो थिन टू थिक जाना चाहिए। नेक्स्ट है आपका मटेरियल में क्या कर सकते हो आप, make sure that all materials are properly dried, मतलब प्रीहीट किया होना चाहिए या ड्राई किया होना चाहिए या डिह्यूमिडिफाई किया होना चाहिए, जिससे आपका वाटर या मॉइस्चर कंटेंट रिमूव हो जाएगा। और आपको मास्टर बैच या कलर पिगमेंट ऐसा सेलेक्ट करना है विथ सेम बेस मटेरियल, मतलब नायलॉन के लिए नायलॉन की ही मास्टर बैच यूज़ करना है, पीपी के लिए पीपी की ही नायलॉन बैच ना मास्टर बैच यूज़ करना है, तो क्या हो जाएगा, डिग्रेड नहीं होगी। नेक्स्ट है आपका गैसेस, डी गैस कर, करना है मोल्ड को, मतलब ही वेंटिंग प्रोवाइड करना है, जिससे आपको क्या हो जाएगा, अंदर जो भी कुछ गैस फॉर्म होगा वो रिमूव हो जाएगा। और गेट और रनर का लोकेशन एंड साइज फिर से रीडिज़ाइन करना है आपको इस डिफेक्ट्स अवॉइड करने के लिए। मोल्डिंग में क्या करेंगे, टेम्परेचर्स कम करेंगे, जिससे मटेरियल अगर डिग्रेड हुआ रहता है तो वो नहीं होगा, और इंजेक्शन स्पीड थोड़ा कम करना है जिससे ये मार्क कम हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका DELAMINATION. डीलैमिनेशंस को अगर अंडरस्टैंड करना है इस डिफेक्ट्स को, तो ये लैमिनेशंस पकड़ लीजिए। लैमिनेशंस कैसा होता है, जैसे हम डॉक्यूमेंट्स को, बॉक्स कवर को या किसी को भी लैमिनेशंस होता है तो उसका क्या होता है, ऊपर का पॉली बैग जैसा जो लेयर है वो निकल के आता है और उसके नीचे आपका जो भी पेपर रहेगा वो रहेगा। तो वैसे ही प्लास्टिक्स पे के ऊपर होता है, प्लास्टिक के सरफेस के ऊपर, कि एक तो प्लास्टिक का सरफेस है, उसके ऊपर जो शाइनी फिनिश वाला है एकदम फाइन फिनिश, वो रिमूव होता है सरफेस, उसके छोटे-छोटे चिप्स निकल के आते हैं, तो उसको बोलते हैं डीलैमिनेशंस। ये देखिए ऐसे रिमूव हो रहा है सरफेस, उसको बोलते हैं डीलैमिनेट होना। मतलब क्या हो जाएगा, ऊपर का शाइनी सरफेस निकल के आएगा। तो इसको आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे, Delaminations which may also be called laminations और layering a defects where the surface layers of a molded parts can be peeled off. मतलब क्या हुआ है, पीलिंग इफेक्ट्स हुआ है कि रिमूव हुआ है। तो ये क्यों होता है, due to contamination of the resins pellets. मतलब क्या है, अदर देन बेस मटेरियल्स, कि दूसरा फॉरेन मटेरियल आए, आए होंगे उसमें, तो वो क्या होता है, दोनों का बॉन्डिंग प्रॉपर से नहीं होता है, उसका चेन स्ट्रक्चर या मिक्सिंग नहीं हुआ होता है, तो फिर क्या हो जाएगा, वो अनकैटेगराइज मटेरियल रहेगा, नॉन फैमिलियर, तो वो मिक्स ही नहीं होगा तो वो रिमूव हो जाएगा, वो सरफेस पे आएगा पार्ट की। इंजेक्शन स्पीड टू स्लो रहेगा तो क्या होगा, आपका मटेरियल सॉलिडिफाई हो जाएगा पार्शियली और फिर वो रिमूव हो जाएगा।
एक्सेसिव मोल्ड रिलीज मतलब मोल्ड रिलीज मतलब पार्ट इजेक्ट होने के लिए हम क्या करते हैं, स्प्रे यूज़ करते हैं, तो वो स्प्रे का ज़्यादा यूज़ हो गया तो भी हो सकता है। आपके एडिटिव्स अगर सही नहीं है मिक्स या कंपोजिशंस तो भी हो सकता है। और पार्ट में अगर आपके मॉइस्चर्स है या ह्यूमिडिटी है तो भी हो सकता है, मटेरियल की ह्यूमिडिटी की वजह से भी। इसको डिज़ाइन लेवल में कुछ नहीं कर सकते, ये प्रोसेसिंग या मटेरियल रिलेटेड डिफेक्ट्स है। तो आप मटेरियल में क्या करेंगे कि आपको क्या करना है, एक तो आपका work place neat and clean रखना है ताकि मटेरियल प्रॉपर हैंडल हो जाए और ये मटेरियल मिक्स ना हो जाए। दूसरा, मटेरियल को प्रॉपर से डीह्यूमिडिफाई करना है। नेक्स्ट, मटेरियल में जो एडिटिव्स है वो उसी फैमिली से सेलेक्ट होने चाहिए। नेक्स्ट है आपका मोल्ड में क्या करेंगे आप, तो मोल्ड में आपको टेम्परेचर सफिशिएंट रखना है, सरफेस टेम्परेचर्स, तो उससे क्या हो जाएगा आपका पार्ट का सरफेस क्वालिटी अच्छा आएगा। नेक्स्ट है आपका मोल्डिंग में क्या करेंगे, इंक्रीज द mould temperatures और प्री ड्राई द मटेरियल, कि ये प्रोसेस फॉलो करना है आपको, उससे ये डिफेक्ट्स एलिमिनेट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका jetting. jetting मतलब क्या होगा कि स्नेक टाइप शेप आएगा, ये देखिए ऐसे जिग जैग टाइप, तो ये देखिए ऐसे शेप आएगा आपके पार्ट्स के ऊपर, उसको बोलते हैं jetting इफेक्ट्स। तो ये इसको डिस्क्राइब कैसे करेंगे, if the melt is injected too fast, मतलब एकदम से ही आपने इंजेक्शंस किया fastly through the gate to the mould, मतलब आपका मोल्ड है, मोल्ड का क्या होगा कैविटी, कैविटी में आप हाई स्पीड से मटेरियल इंजेक्ट कर रहे हैं और फिर वो मटेरियल क्या हो जाएगा, आपके मोल्ड के वॉल को हीट होगा या वहाँ स्टक हो जाएगा। फिर वैसे उसका फ्रंट फ्लो जो रहेगा, मतलब जहाँ फर्स्ट वाला मटेरियल जो आया वो सडनली कूल हो जाएगा और वो कूल होके आगे फॉरवर्ड हो जाएगा, तो वो कूल ही रहेगा और पीछे का मटेरियल हीटेड है या हाई टेम्परेचर मटेरियल है, तो आगे का जो मटेरियल है, इस ये आगे का जो मटेरियल है ये जो देख रहे हैं आप, तो ये कूल होने की वजह से ये होमोजेनियसली मिक्स ही नहीं होगा अदर सराउंडिंग मटेरियल के साथ, तो वो एज it is show होगा आपके पार्ट के ऊपर। तो उसके कॉजेस क्या क्या है, एक्सेसिव इंजेक्शन स्पीड, मतलब स्पीड बहुत ज़्यादा है तो फ्रंट वाला मटेरियल एकदम से कूल हो गया और पीछे का मटेरियल हीटेड है, तो अनइवन टेम्परेचर हो गया while injection. Low melt temperatures है, मतलब मोल्ड का टेम्परेचर कम है तो भी आपका स्पीड ज़्यादा है और मोल्ड का टेम्परेचर कम है, तो क्या हो जाएगा, फ्रंट फ्लो सॉलिडिफाई हो जाएगा और आपके पार्ट्स के ऊपर वो दिखेगा। इम्प्रॉपर गेट लोकेशंस अगर प्रॉपर नहीं दिया है, मतलब स्मूथली फील नहीं हो रहा है पार्ट, मतलब सडन चेंजेस या ऑब्स्ट्रैकल है आपके फ्रंट फ्लो को, तो भी ये हो सकता है। एक्सेसिव गेट लैंड लेंथ, मतलब गेट का जो लैंड लेंथ है वो ज़्यादा है तो वो भी आपको गेट का डिज़ाइन प्रॉपर होना चाहिए। इम्प्रॉपर फ्लो रेट, कि मटेरियल का फ्लो रेट अनइवन है तो होता है। तो ये डिज़ाइन लेवल में इसमें मोल्ड डिज़ाइन का आ सकता है कि आपको गेट का पोजीशंस और गेट का साइज प्रॉपर होना चाहिए। और मटेरियल्स में क्या हो सकता है, मटेरियल में आपका हाई विस्कोसिटी मटेरियल चाहिए जो इजीली सॉलिडिफाई नहीं होना चाहिए जब तक पार्ट फील नहीं होता है। और आपको फिर क्या करना है, मटेरियल को वैसे शिफ्ट होना है जिसका विस्कोसिटी अच्छा रहेगा। मोल्ड में जैसे मैंने बोला कि आपको गेट जो लोकेशंस है वो प्रॉपर जगह देना है और उसको रिपोजिशंस करना है अगर ये इफेक्ट आता है तो। और मोल्डिंग में क्या करेंगे आप, increasing material and mould temperature, जिससे फ्रंट फ्लो मतलब जो सबसे पहले मटेरियल आता है वो सॉलिडिफाई ना हो और वो मतलब लिक्विड फॉर्म में ही रहे जब तक आपका पूरा पार्ट फील होता है और वो होमोजेनियसली मिक्स हो जाए। तो ये देखे हमने ट्वेल्व मेजर InjectionMolding या other plastic any plastics part defects. तो हमें नेक्स्ट पार्ट इसका और एक बनाना है, उसमें रिमेनिंग मोल्डिंग के डिफेक्ट्स हम कवर करेंगे। अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए तो मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूं, जिसमें आपका पूरा कैड और टेक्निकल कवर्स होगा, प्लास्टिक्स प्रोडक्ट मोल्ड डिज़ाइन, जिसमें कवर होगा आपका ऑटोमोटिव इंटीरियर, एक्सटीरियर और अंडरहुड्स पार्ट्स, मतलब complete plastics part for automotive, plastic product design, non automotive, injection mould design और कटिया। मेरा ये कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और मेरा यूट्यूब चैनल जो आप देख रहे हैं वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। और मेरे मोर वीडियोस और अपकमिंग वीडियोस के लिए बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। Thank you.